नमस्कार, आज के वीडियो लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा नौवीं की एक कविता ग्राम श्री की व्याख्या करेंगे और ये कविता सुमित्रानंदन पंत जी ने लिखी है। वीडियो शुरू करने से पहले एक निवेदन, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें। तो आइए जानते हैं सबसे पहले सुमित्रानंदन पंत जी के बारे में, उनका साहित्य किस प्रकार का है। जो आधुनिक कवि हुए हैं उनमें जो सुमित्रानंदन पंत का महत्वपूर्ण स्थान है और सुमित्रानंदन पंत जी का सर्वाधिक मन प्रकृति में रमा हुआ था। यही कारण है कि उनका तमाम साहित्य प्रकृति के चित्रण से भरा पूरा है और आधुनिक काल में वे प्रकृति पर लिखने वालों में सबसे ज्यादा लोकप्रिय हैं। इसलिए सुमित्रानंदन पंत जी को प्रकृति का सुकुमार कवि भी कहा जा सकता है। और अंग्रेजी साहित्य में अगर प्रकृति लेखन की तुलना करें तो इनका इनके जो काव्य पर जो अंग्रेजी के विलियम वर्ड्सवर्थ हैं उनके साहित्य का बड़ा प्रभाव पड़ा है। तो आइए जानते हैं ग्राम श्री की व्याख्या। ग्राम श्री कविता में कवि ने ग्रामीण अंचल के अंदर जिस प्रकार का एक वहां पर प्रकृति की छटा होती है और जो खेतों के अंदर वो इस प्रकार के अलग-अलग प्रकार के फूल हैं, पौधे हैं, विभिन्न प्रकार की फसलें हैं, उनका चित्रण यहाँ पर किया गया है। तो आइए शुरू करते हैं। फैली खेतों में दूर तलक मखमल की कोमल हरियाली, लिपटी जिनसे रवि की किरणें चांदी की सी उजली जाली। कवि कहता कि ग्रामीण अंचल के गांवों में जो खेतों में दूर तलक जो हरियाली फैली हुई है वो बहुत कोमल है और वो कोमल किसकी तरह है, मखमल जैसी लगती है। लिपटी जिनसे रवि की किरणें, और जो रवि है ये सूर्य है, सूर्य की जो किरणें जब उस हरी हरी यहाँ पर जो खेतों के अंदर जो हरियाली है उसके ऊपर जब पड़ती है तो ऐसा लगता है जैसे किसी ने चांदी की जो उजली है उज्जवल सी जाली बिछा दी हो। चांदी की सी उजली जाली, उजली यानी उज्जवल, ऐसा लगता है कि किसी ने चांदी की जो बड़ी उज्जवल सी जाली बिछा दी है। तिनकों के हरे हरे तन पर हिल हरित रुधिर रहा झलक, और तिनकों के तिनके जो फसलों के जो पत्तों के जो तिनके होते हैं उनका जो हरा हरा शरीर है उसमें जो हरा रुधिर झलक रहा है, रुधिर यानी रक्त, खून, व्यक्ति का खून जिस प्रकार से लाल होता है उसी प्रकार से जो पौधों का जो वहां पर जो रस होता है, रुधिर होता है, रक्त होता है, वो हरा है और वो दूर से ही झलक रहा है।
श्यामल भू पर भूतल पर झुका हुआ नभ का चीर निर्मल नील फलक। और कवि यहाँ कहते हैं कि जो श्यामल भू है यानी सांवली धरती है, उसके तल पर ऐसा लगता है जैसे नभ का यानी आसमान का सदा पवित्र चीर निर्मल सदा पवित्र रहने वाला नीला पर्दा झुका हुआ है। यानी नीचे सांवली जमीन है और ऊपर जो बड़ा पवित्र सदा पवित्र रहने वाला आकाश का नीला पर्दा है। रोमांचित सी लगती वसुधा आई जो गेहूं में बाली, अरहर सनई की सोने की किंकणियां हैं शोभाशाली। तो यहाँ कवि कहता है कि जो वसुधा है, धरती है, वो रोमांचित सी लगती है। यानी जब उसके ऊपर इतनी अलग अलग प्रकार के फसलें हैं वो उगाती हैं, तो वसुधा जो है अपनी जो पृथ्वी है, धरती माता है, उसको भी बड़ा रोमांच सा महसूस होता है। आई जो गेहूं में बाली, और जो गेहूं के अंदर बालियां आ गई हैं जिसके अंदर दाने होते हैं। अरहर सने की सोने की किंकणियां हैं शोभाशाली, और ये दानेदार होते हैं। अरहर, अरहर की दाल होती है। इसी प्रकार का एक सनई का पौधा होता है जिसके बाद में रस्से वगैरह बनाने के लिए उसका वो काम आते हैं रेशे, और उनकी सोने की किंकणियां हैं शोभाशाली। किंकणियां यानी करधनी को बोला गया है, जो कमर पर पहने जाने वाला एक आभूषण होता है, और वो बड़ी शोभाशाली लगती है। यहाँ पर किंकणियों से इसलिए बोला गया है क्योंकि उनकी जो फलियां होती हैं उन्हीं फलियों के अंदर अरहर और सनई के बीज होते हैं, और वो ऐसा लगता है जैसे वो उस अरहर और सनई ने करधनी पहनी हुई है, जो बड़ा सुंदर लग रही है। उड़ती भीनी तैलकती गंध, फूली सरसों पीली पीली, लो हरित धरा से झांक रही नीलम की कली तीसी नीली। और यहाँ पर बताया गया कि उड़ती भीनी तैलाक्त गंध, फूली सरसों पीली पीली, और जो सरसों है वो फूल गई है, उस पर फूल आ गए हैं, पीले पीले फूल आ गए हैं, और उससे जो खुशबू है उसके अंदर तैलाक्त गंध है, यानी तेल की, सरसों के तेल की भीनी भीनी खुशबू है और उसकी इसी प्रकार की तेल की गंध आ रही है। लो हरित धरा से झांक रही नीलम की कली तीसी नीली, और जो हरी भूमि है उससे कौन झांक रहा है? नीलम की कली, यानी नीलम के समान जो नीली अलसी जो है, तीसी यानी अलसी, अलसी है, उसके फूल भी नीले होते हैं, और वो हरी हरी जो भूमि है उससे वो झांक कर देख रही है, यानी उसके ऊपर वो भी उगाई है।
रंग रंग के फूलों से रिल मिल, हंस रही सखिया मटर खड़ी, मखमली पेटियों सी लटकी, छिमिया छिपाए बीज लड़ी। और यहाँ पर बताया गया जो रंग रंग के फूलों से रिल मिल, रिल मिल यानी मिल घुल मिलकर, हंस रही सखियाँ मटर खड़ी, जो मटर की मटर हैं वो भी ऐसा लगता है जैसे सखी आपस में इतनी घुली मिली हैं, जैसे कोई सखियाँ हैं सहेलियाँ हैं आपस में रल मिलकर मिलजुल कर जिस प्रकार से खुश होती हैं, उसी प्रकार से मटी जो ये मटर भी हैं, मटर उसी प्रकार से लग रही है। मखमली पेटियों से लटकी छिमियाँ छिपाए बीज लड़ी, और वो मखमल की पेटी की तरह लग रही है। उनके अंदर जो बीज है यानी मटर के बीज की जो बीज हैं वो ऐसे लग रहे हैं जैसे उन्होंने छिमियाँ छुपाकर रखी हैं। छिमी यानी फलियाँ, यानी फलियों के अंदर जो बीज हैं वो मखमल की पेटी की तरह लग रही हैं जिसके अंदर उन्होंने बीज छुपाए हुए हैं। फिरती है रंग रंग की तितली, रंग रंग के फूलों पर सुंदर फूल फूले फिरते हो फूल स्वयं उड़ उड़ वृत्तों से वृत्तों पर। और यहाँ पर उन जो ये फूल खिले हुए हैं वहाँ पर जो रंग बिरंगी तितलियाँ भी आती हैं और वो अलग अलग रंग के फूलों के ऊपर चहलकदमी रह, करती रहती हैं, फिरती रहती हैं। और जो फूल भी वो भी स्वयं फूले फिरते हैं, फूले मतलब बहुत खुश हैं, यानी फूल भी जब तितलियों को देखते हैं वो बड़े खुश हो जाते हैं उड़ उड़ वृत्तों से वृत्तों पर। और जो यहाँ पर जो तितलियाँ हैं जब एक डंठल से दूसरे डंठल पर जा रही हैं तो फूल भी बड़े खुश होते हैं। अब स्वर्ण रजत स्वर्ण मंजरियों से लद गई आम्र तरु की डाली, झर रहे ढाक पीपल के दल, हो उठी कोकिला मतवाली। कवि कहता कि जो अब जो आम के तरु की डाली यानी आम के पेड़ की डाली जो है, जो उसके ऊपर बोर आ गया है, और वो बोर कैसा है, सोने और चांदी जैसा। रजत यानी सोना, स्वर्ण यानी नहीं, रजत यानी चांदी, स्वर्ण मतलब सोना, यानी सोने और चांदी। यानी आपने जब आम का बोर देखा होगा, कुछ वो लाल होता है और कुछ सफेद होता है, तो इस प्रकार से वो आम की जो डाली है उस बोर से लद गई है। झर रहे डाक पीपल के दल, और ढाक और पीपल के जो पत्ते हैं, दल यानी पत्ते, वो भी झड़ रहे हैं। हो उठी कोकिला मत वाली, और जो कोयल है वो भी इस समय जब ये इतना सारा सुंदर दृश्य होता है उसको देखकर मतवाली हो गई है। महके कैटल मुकलित जामुन, जंगल में जरबेरी झूली, फूले आड़ू नींबू दाड़िम, आलू गोभी बैंगन मूली।
कभी कहता कि महके कटल, यानी कटल जो है वो महकने लग गए हैं, यानी जब कटल का जिससे हम सब्जी बनाते हैं, लेकिन जब वो पेड़ पर लगा हुआ पकने लग जाता है तो उसकी बड़ी सुंदर खुशबू आती है, बहुत अच्छी स्वादिष्ट खुशबू आती है और वो महकने लगता है। मुकलित जामुन, और जामुन भी अधिक अध खिले हैं, मुकलित यानी अध खिले। जंगल में जरबेरी झूली, और जंगल में एक जो जंगली बेर का पेड़ होता है, झाड़ी होती है, वो उस पर इतने ज्यादा बेर आ गए हैं, छोटे छोटे बेर होते हैं कि वो झूल गई है, वो नीचे की तरफ झुक गई है। फूले आड़ू नींबू दाड़ू, और जो आड़ू भी आना शुरू हो गए हैं, नींबू भी लगने शुरू हो गए हैं, और इस प्रकार दाढ़ी में अनार, अनार भी आ गए हैं। आलू गोभी बैंगन मूली, और ये भी प्रकृति में चारों तरफ यानी फल भी हो गए हैं और सब्जियों की भी कोई कमी नहीं है। प्रकृति में चारों तरफ इनकी पैदावार हो रही है। पीले मीठे अमरूदों में अब लाल लाल चितियां पड़ी, पक गए सुनहरे मधुर बेर अमलीस की तरु डाल जड़ी। कवि कहे कि जो पीले पीले अमरूद हैं अब उनके अंदर लाल लाल चितियां यानी धब्बे धब्बे पड़ गए हैं। यानी जब अमरूद ज्यादा मीठा हो जाता है तो उस प्रकार से लाल लाल उसके अंदर चितियां आ जाती हैं। पक गए सुनहरे मधुर बेर, और जो बहुत मोट मीठे जो बेर हैं वो पक गए हैं। और आंवली की तरु डाल जड़ी, और एक आंवला होता है, एक छोटा आंवला होता है, उसको आंवली कहते हैं। आंवलू आंवली का जो तरु यानी पेड़ है उसकी डाल वो झुक गई है और उसके ऊपर बहुत ज्यादा आंवलियां लगी हुई हैं। लहक लहक पालक मह मह धनिया, लौकी और सेम फली फैली, मखमली टमाटर हुए लाल, मिर्चों की बड़ी हरी थैली। कवि कहता कि जो पालक हैं वो लह लहा रहे हैं, धनिया मह मह, यानी ये देखिए कितना अच्छा शब्दों का प्रयोग किया गया है। मह मह यानी महक रहा है, धनिया के अंदर एक महक आती है, धनिया महक रहा है और पालक लहक रही है। लौकी और सेम फली फैली, लौकी और जो सेम की जो बेल होती है वो भी लौकी यानी घिया जिसको हम कहते हैं, तो इसकी जो फैल गई है, उसकी जो बेल है वो फैल गई है। और जो मखमल जैसे कोमल जो टमाटर हैं वो लाल हो गए हैं और मिर्चों की बड़ी हरी थैली यानी मिर्चें भी फैलकर बड़ी बड़ी हो गई हैं। बालू के सतरंग सांपों से अंकित गंगा की सतरंगी रेती, सुंदर लगती सरपत छाई, तट पर तरबूजों की खेती, अंगलू अंग, अंगुली से कंगी से बुगले कलगी सवारते हैं कोई। यहाँ पर कवि ने बता कि जो बालों के सांपों से अंकित गंगा की सतरंगी, यानी जो गंगा के किनारे जो रेत है वो इस प्रकार से लग रहा है जैसे वहां पर सांप अंकित हो गए हैं, क्योंकि उसकी लहरें जब उठती हैं तो उसके कारण रेत की भी ऐसी आकृति हो गई है जिस प्रकार से वो कि सांप कोई लेटा हुआ है या सांप कोई जा रहा है।
और सतरंगी रेती, सतरंगी यानी रेत के ऊपर जब सूर्य किरणें गिरती हैं तो वो एक प्रकार से सतरंगी इंद्रधनुष जैसी रिफ्लेक्शन देती है, तो इसलिए इसको सतरंगी रेती कहा गया। सुंदर लगती सरपत छाई, और वहां पर जो घास पात जो छाई हुई है, तट पर तरबूजों की खेती, और जो तट के ऊपर जो तरबूजों की खेती होती है, जो गंगा का यमुना का जो इसका इलाका होता है रेत वाला, तो वहां पर तरबूज और इस प्रकार की जो खरबूजे तरबूज की खेती होती है, और वो वहां पर घास फूस लगाया जाता है उसकी बाड़ के लिए, तो वो बड़ी सुंदर लग रही है। अंगुली से कंघी से बुगले कलगी संवारते हैं कोई, और पास में ही क्योंकि पानी भी है, और वहां पर पानी में जो ऐसा लगता है कि बगुले भी है, अपनी अंगुली से, पैर की अंगुली से अपनी कलगी संवारते रहते हैं। तीरते जल में सुरखा पुलिन पर मगरोठी रहती सोई, और जो सुरखाब है ये भी एक पक्षी होता पानी का, चक्रवाक पक्षी कहते हैं इसको, कि वो भी इस पे पानी पर तीरते रहते हैं, जो गंगा के पानी पर गिर वहां पर तीरते रहते हैं। और पुलिन पर, पुलिन किनारे, किनारे पर मगरोठी रहती सोई। मगरोठी एक छोटी चिड़िया होती है कि वो कहाँ जो इसका नदी का जो किनारा है उसके ऊपर सोई रहती है। हसमुख हरियाली हिम आतप सुख से अलसाए से सोए, भीगी अंधियाली निशा में निशी की तारक स्वप्नों में से खोए। यहाँ पर कवि कहता है कि जो जो हरियाली है, हसमुख हरियाली, हिम आतप, हिम आतप का मतलब सर्दी की धूप, हिम यानी सर्दी, आतप यानी धूप, यानी जो सर्दी की धूप है वो बहुत हसमुख सी है, हरियाली उसमें बहुत हसमुख सी हो जाती है, सुख से अलसाए से सोए, और उसके अंदर ऐसा लगता है कि सारा कुछ जो प्रकृति है, हरियाली है, वो सुख से अलसा आलस के कारण सोई सी लगती है, यानी बहुत सुंदर दृश्य होता है। भीगी अंधियाली में निशियासी तारक स्वप्नों में से खोए, और जो जो रात के जो अंधिया निशी, निशी यानी रात, और जो रातें भीगी सी और अंधियारी सी होती हैं, और ऐसा लगता है कि जो प्रकृति तारों की स्वप्नों में खोई हुई है, कि तारों के स्वप्न देखकर वो खोई हुई है। मरकत डिब्बे सा खुला ग्राम, जिस पर नीलम नल आच्छादन, निरुपम हिमांत से चिनक शांत, निज शोभा से हरता जन्मन। यहाँ पर कवि कहता है कि जो खुला ग्राम यानी गांव जो है वो खुला खुला है, और कैसे लग रहा है, मरकत डिब्बे सा लग रहा है। मरकत डिब्बे का मतलब यहाँ पर मरकत बोले पन्ना को, यानी पन्ने को, पन्ना जो रतन होता है उसकी तरह जो ग्राम लग रहा है, ग्रामीण या गांव उसकी मरकत डिब्बे की, पन्ने के डिब्बे की तरह लग रहा है, जिस पर नीलाभ नभ आच्छादन, और जिस पर नीला नभ छाया हुआ है, नीला नभ, नीला आकाश छाया हुआ है, निरुपम हिमांत से स्निग्ध शांत, निरुपम हिमांत, हिमांत यानी शीत ऋतु के अंत, हिमांत यानी जब शीत ऋतु की अंत होता है, निरुपम वो बहुत सुंदर होता है और वो स्निग्ध शांत है, कोमल और शांत है, ऐसा मौसम है। निज शोभा से हरता जनमन, और वो अपनी सुंदरता से सभी जो व्यक्ति हैं उनका मन को हर लेता है, यानी उनके मन पर वो बहुत अच्छा प्रभाव डालता है। तो आज हमने एक कविता पढ़ी ग्राम श्री, जो लिखी थी सुमित्रानंदन पंत जी ने, जिसमें ग्रामीण पृष्ठभूमि की जो सुंदरता है प्राकृतिक, उसका वर्णन किया गया है। इसमें विभिन्न प्रकार के जो फल हैं, सब्जियां हैं, वहां का जो वातावरण है उसका वर्णन किया गया है। अगर आपको यह कविता अच्छी लगती है तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।